हम जब सर उठा के देखते हैं तो अपने सामने तथागत महात्मा बुद्ध की विशाल प्रतिमा देखते हैं। उसको सोना लगा हुआ है, चमकती है। जब उस पर सूरज पड़ता है तो वह दैदीप्यमान हो जाती है। आज विचार करिए, ढाई हजार साल पहले ये व्यक्ति लुम्बिनी में एक तालाब के नजदीक पैदा हुआ था। मां ने जन्म दिया, मां को बड़े विचित्र सपने आए। मां ने ऐरावत को देखा, सात सूंडों वाला हाथी जो इंद्र का वाहन माना जाता है। इस प्रकार के विस्मयकारी स्वप्नों को देखा। बुद्ध का जन्म हुआ, उनका नामकरण सिद्धार्थ रखा गया और ज्योतिषियों ने उनके ग्रह रचना देखी और कहा कि ये बहुत बड़ा राजा बनेगा या बहुत बड़ा सन्यासी बनेगा, संसार का मार्गदर्शन करेगा। उनके पिता को राजा बनना तो स्वीकार्य था, पर ये वैरागी बन जाए, साधु बन जाए, सब कुछ छोड़ दे, ये उनको स्वीकार नहीं था। तो बुद्ध के जीवन में उन्होंने विलासता भर दी। बुद्ध के जीवन में उन्होंने इतना, जिसको हम प्रमोद कहेंगे, जिसको हम हैप्पीनेस कहेंगे, जिसको हम कहेंगे कि इतना अच्छी अच्छी बातें उनके जीवन में आई, सुंदर सुंदर चीजें उनके जीवन में आई। पर आपको मालूम है, रात के बाद दिन होता है और दिन के बाद रात आती है। एक दिन सिद्धार्थ रथ पर बैठ के यात्रा कर रहे थे। उन्होंने अपने सामने एक बूढ़े आदमी को देखा जो कांप रहा था, चल नहीं पा रहा था। बुद्ध ने कहा, ये क्या हो गया? जिसने अपने सामने केवल यौवन देखा हो, अपने सामने जवान आदमियों को देखा हो, वो जब एक बूढ़े आदमी को देखता है तो बड़ा आश्चर्य होता है कि इसको क्या हो गया।
उनका मंत्री कहता है ये वृद्ध हो गया है, संसार का नियम है, हम बालक के रूप में पैदा होते हैं, यौवन अवस्था को प्राप्त करते हैं, यौवन के बाद हम फिर वृद्ध अवस्था को प्राप्त करते हैं, एंड वी डिके, हमारा हास होता है। ये व्यक्ति वृद्ध अवस्था को प्राप्त हो गया है और अब ये बहुत जाने वाला है। आगे गए, बुद्ध ने देखा एक बीमार आदमी को ले जाया जा रहा है। कहा क्या हो गया इसको? जिसने केवल स्वस्थ आदमियों को देखा हो, the man who has seen only healthy people, अच्छे अच्छे आदमियों को देखा, स्वस्थ आदमियों को देखा, अब वो एक बीमार को देख रहा है जो खांस रहा है, श्वास नहीं ले सकता, बोल नहीं पा रहा है। उनके मंत्री ने कहा, सिद्धार्थ राजकुमार, ये बीमार व्यक्ति है। बोला बीमार क्या होता है? बोला स्वस्थ आदमी कभी-कभी बीमार भी हो जाता है, जब रोग लग जाते हैं तो व्यक्ति बीमार हो जाता है। सिद्धार्थ आगे गया तो क्या देखता है कि एक अर्थी पर लाश पड़ी है, चार आदमी उसको उठा के ले जा रहे हैं। कहा इसको क्या हो गया, ये तो हिल भी नहीं सकता। मंत्री कहता है ये मर गया। जिसने सुंदर सुंदर व्यक्तियों को देखा हो, जवान लोगों को देखा हो, हेल्दी आदमियों को देखा हो, अब वो देखता है कि आदमी तो मर गया, ये चल भी नहीं सकता, बोल भी नहीं सकता। इन तीन बातों ने बुद्ध को हिला दिया, सिद्धार्थ को हिला दिया। आज हम इसलिए यहां आए हैं कि इन बातों का हम भी देखते हैं। अड़ोस पड़ोस में आप देखेंगे तो आपको बूढ़ी माता मिल जाएगी, चश्मे लगे हैं, देख नहीं पा रही है। आपको कहीं दूर जाने की जरूरत नहीं, आपको बीमार आदमी भी मिल जाएगा। आपको और दूर जाएंगे तो आपको कहीं ना कहीं अर्थी भी मिल जाएगी। ये हम देखते हैं और हम कहते हैं सामान्य है, ऐसा संसार में होता रहेगा। इन तीन बातों ने बुद्ध को झंझोर दिया। These three things shook Buddha. Siddharth को इन तीन बातों ने झंझोर दिया और उसने कहा कि मुझे जवाब चाहिए। इसीलिए कहा जाता है कि बुद्ध का मतलब होता है जागृत, जागरण, awakened.
enlightened. अभी अभी हमारे सामने बौद्ध के पुजारियों ने, लामाओं ने और हिंदू धर्म के पुजारियों ने, विप्रों ने यज्ञ किया सद्भावना से प्रेरित होकर के, क्योंकि हमारे शास्त्र कहते हैं सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामय सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। सबका लोक कल्याण हो, सबका भला हो। और इसी भावना से प्रेरित होकर के सिद्धार्थ कहते हैं आदमी बूढ़ा होता है, आदमी बीमार होता है, आदमी मर जाता है। What is the answer? और जिस आदमी ने उसका जवाब ढूंढ लिया वो सिद्धार्थ से बुद्ध बन गया। उसने अपने आप को जान लिया। आज हम यहां इसलिए आए हैं कि सिद्धार्थ ने अपने आप को जाना और उसका जानना उन्हें बुद्ध बनाता है, awakened सोल बनाता है। हमारा नाम क्या है सबको पता है, पर यह नाम हमारे माता पिता ने रखा है। हम क्या हैं ये जानने के लिए सदगुरु महाराज का सहारा लेना होगा। गुरु बिन ज्ञान न हुए, ज्ञान के हुए विराग बिन, सुखी लहे हर भक्ति बिन, गावई वेद पुराण। गुरु के बिना ज्ञान नहीं होता है। हम यहां पर आए, हमने अपने साथ एक गाइड लिया, गाइड ने हमें रास्ता बताया, हम यहां पहुंच गए। हम यहां आए, हमारे पास जीपीएस था, जीपीएस का सहारा लेके हम यहां पहुंच गए। इसी प्रकार से हवाई जहाज आसमान में उड़ते हैं, उनके पास भी जीपीएस होता है। तो बिना गुरु के ज्ञान नहीं होता। आज जो विद्या हमने पढ़ी है, the language we are speaking, ये भी किसी गुरु ने हमें सिखाई। इसलिए हमारे शास्त्र कहते हैं गुरु बनाओ, क्योंकि जो हमारा प्रोसेस है, आपने देखा होगा, मैं आपको एक साइंटिफिक एग्जाम्पल दूंगा, जो यहां विज्ञान के विद्यार्थी हैं मेरे मेरे एग्जाम्पल को समझेंगे। आपको पता है जब ऑक्सीजन बनाई जाती है तो पोटेशियम क्लोरेट को हीट किया जाता है और पोटेशियम क्लोरेट को हीट करने से ऑक्सीजन निकलती है, ये हम सभी जानते हैं।
पर उसके प्रोसेस को एक्सेलरेट करने के लिए, उसके प्रोसेस को तेज करने के लिए हम क्या करते हैं, उसके अंदर मैग्नीज डाइऑक्साइड डाल देते हैं। और जब उसको हीट किया जाता है तो मैग्नीज डाइऑक्साइड ऑक्सीजन नहीं देता है, वो उसके प्रोसेस को तेज करता है। उसको कहते हैं it functions like a catalyst. ऐसे ही बुद्ध का फंक्शन क्या है? आपको आपकी awakening में एक्सेलरेट करना, आपके आत्मज्ञान को जानने में आपको एक्सेलरेट करना, कैटलिस्ट करना, तेज कर देना। तभी कहा बहता था बह जाता था लोक वेद के साथ, पैंडे में सतगुरु मिला, दीपक दीना हाथ, दीपक दीना हाथ सो वस्तु दे लखाए, और कोट जन्म का पंथ था पल में पहुंचा जाए। सतगुरु महाराज वो रास्ता बताते हैं जो बिल्कुल एक शॉर्टकट होता है, जिसे कहते हैं क्रोज फ्लाइट। अभी हम इतना चल करके आए पहाड़ में, घूमते घूमते आए, पर आसमान से अगर हम आएंगे तो सीधे जो कौवे की जो दिशा होती है, कौवे की जो उड़ान होती है सीधे उड़ने की, उस पे उड़ करके हम अपने आप को जान सकते हैं, अपने आप को प्राप्त कर सकते हैं। तो इसीलिए जो कैटलिस्ट का फंक्शन होता है वो सदगुरु का फंक्शन होता है। आपने देखा होगा हम ऑफिस में ऑल पिन्स रखते हैं। अब ऑल पिन ऐसी चीज है जो चुभने वाली चीज है, तो बड़ा उसको डब्बे में रखा जाता है और वो दाएं बाएं ना बिखर जाए तो उसमें एक मैग्नेट डाल देते हैं। वो मैग्नेट क्या करता है, सारी ऑल पिनों को चिपका के रखता है। आपको निकालना हो तो मैग्नेट को उठा के एक ऑल पिन निकाल लीजिए। तो जैसे ही वो ऑल पिन मैग्नेट से चिपकती है, उसके अंदर भी मैग्नेटिक क्वालिटीज आ जाती हैं। जब हम किसी ज्ञानी गुरु के पास जाते हैं तो उसका ज्ञान संपादित होकर के हमारे अंदर भी स्पिरिचुअल मैग्नेटिज्म हो जाता है। सिद्धार्थ ने बहुत कुछ देखा, उसके बाद उन्होंने एक संकल्प लिया कि मैं कुछ नहीं खाऊंगा। एक पेड़ के नीचे बैठ गए और निराहार मंथन करने लगे। आता है कि मारा, जिसे हम कहते हैं नेगेटिविटी, दूसरे शब्दों में कोई शैतान कहता है, तो मारा आता है, नेगेटिविटी आती है और बुद्ध के सामने बताती है कि तुम्हारी वासना कम नहीं हुई, तुम्हारी तृष्णा कम नहीं हुई, तुम्हारा क्रोध कम नहीं हुआ, तुम्हारा शरीर जरूर दुर्बल हो गया है। बुद्ध ने एक दृढ़ संकल्प लिया और दृढ़ संकल्प लेने के बाद कहा कि मैं तब तक भोजन नहीं करूंगा जब तक मेरे को जवाब नहीं मिलेगा, उत्तर नहीं मिलेगा। उधर से सुजाता आती है जो पेड़ की पूजा करती है और बुद्ध को देख करके, सिद्धार्थ को देख के बड़ी हर्षित होती है कि मेरा देवता मेरी प्रार्थना को स्वीकार करने के लिए आ गए। बुद्ध को वो खीर खिलाती है और खीर खाने के बाद जब बुद्ध के अंदर ये मंथन हुआ कि मुझे मध्यम मार्ग अपनाना चाहिए, एक्सट्रीम मार्ग में मैं नहीं खाऊंगा तो जीवित नहीं रहूंगा, जीवित नहीं रहूंगा तो मुझे awakened state, enlightened state, Buddha अवस्था प्राप्त नहीं होगी, इसलिए मुझे मध्य मार्ग अपनाना चाहिए। और उसके बाद बुद्ध को आत्म साक्षात्कार हुआ। वो कोई बाहरी जगत की चीज नहीं थी, वो इंटरनल फिनोमेना था। आपने देखा होगा बुद्ध का चित्र लगाया जाता है, बुद्ध के आगे हम दीपक जलाते हैं, वो इस बात को सिग्निफाई करता है कि यहां पर प्रकाश है। Without light we can not see, बिना रोशनी के हम देख नहीं सकते। अंधेरे में आप जाएंगे आपको कुछ नहीं दिखाई देगा, चाहे चंद्रमा की रोशनी हो, चाहे सूरज की रोशनी हो, चाहे आपकी आग की रोशनी हो, चाहे आपके टॉर्च की रोशनी हो, चाहे मोमबत्ती की रोशनी हो, without light we can not see. इसीलिए हमारे वेदों में प्रार्थना है, अस्तो मा सदगमय तमसो मा ज्योतिर्गमय। और आप इसका मंथन करेंगे तो आप पाएंगे इसके अंदर एकम सत्य विप्रा बहुधा वदंती। Truth is one, it has been defined by various saints into various languages. सत्य एक है। आप महात्मा बुद्ध का मंत्र देखेंगे, ओम मणि पद्मे हंग। आप गायत्री मंत्र का अध्ययन करेंगे, ओम भूर्भुवः स्व तत्सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ओम इसमें कॉमन है। आप जैनियों के मंत्र को लेंगे, वहां भी ओम का उच्चारण है। आप सिखों के मंत्र को लेंगे, एक ओंकार सतनाम करता पुरुष निर्भव निर्वैरु अकाल मूरत अजूनी सैभव सदगुरु प्रसादी। उस ओम का जो रहस्य है, ओम माने अकार उकार मकार, हिरण्यगर्भ विराट तेजस, इसका जो रहस्य है जिसको प्रणव कहा जाता है, वो सदगुरु महाराज के प्रसाद से प्राप्त होता है। इसीलिए एक समय एक नहर थी, पानी भरा हुआ था, भिक्षुक जा रहे थे, एक महिला भी खड़ी थी, उतर नहीं पा रही थी पार। भिक्षुकों के लिए वर्जित था कि किसी महिला का स्पर्श करें, पर करुणा से एक भिक्षुक ने उस महिला को उठाया और उसको नदी के पार रख दिया। सारे भिक्षुकों ने कहा, अरे इसने नारी का स्पर्श किया है, इसने नारी का स्पर्श किया है, ऐसा तो हमारे लिए है नहीं कि हम किसी नारी को छुएं, इसने नारी को छुआ। चलते चलते वो अपने संग पहुंचे, जो उनका गुरु था, गुरु के सामने पहुंचे, कहा कि गुरुवर, इसने एक महिला को छुआ और महिला नदी के किनारे खड़ी थी, इसने उठा करके उसको पार उतार दिया। गुरु ने पूछा, भाई तुमने ऐसा किया? तो भिक्षुक कहता है कि गुरुवर, मैंने उस महिला को उठा के एक किनारे से दूसरे किनारे पर रख के आ गया मैं, पर यह तो उस महिला को अब भी उठाते हुए यहां तक ले आए हैं। They still carrying that lady. ये उसके विचार को अपने मस्तिष्क में लेकर के और यहां तक पहुंच गए और आपसे मेरी शिकायत कर रहे हैं कि मैंने महिला को स्पर्श किया, मैंने उसको उठा के रख दिया, पर ये अभी भी लेके आ रहे हैं। ठीक यही बात है कि हमारा मन जो चंचल मन है, जो संसार की बातों को लेकर के चलता रहता है, इस मन के अंदर से विकारों को निकालना है। इस मन के अंदर से जो नेगेटिविटी है उसे निकालना है। एक साधु से किसी ने पूछा कि साधु महाराज, आप साधु बन गए, आपने भगवे वस्त्र पहन लिए, आपने क्या खोया? What do you miss? आप बताएंगे कृपा करके आपने क्या खोया? तो साधु महाराज कहने लगे, भाई मैंने क्रोध खो दिया, मैंने मोह खो दिया, मैंने ईर्ष्या खो दी, बाकी मैंने कुछ नहीं खोया, अब यही खो दिया मैंने। कहने का मतलब नेगेटिविटी खत्म हो गई and there is a positive flow. Buddha का मतलब होता है पॉजिटिविटी। हम पॉजिटिव चीज को देखें। इसीलिए हमारे यहां समुद्र मंथन की कथा आती है कि उनसे कहा गया कि तू समुद्र को मथो। देवता दानव लड़ते थे, लड़ते लड़ते अपनी शक्ति का हास कर रहे थे, तो उनसे कहा गया आप समुद्र का मंथन करो, इस मंथन से अमृत निकलेगा। तो अमृत प्राप्त करने के लिए टू बिकम इमॉर्टल वो लग गए, समुद्र मंथन करने लगे। तो उन्होंने मेरू पर्वत का मथनी बनाई और वासुकी का उसमें रस्सा बनाया, उसको मथने लगे, चर्निंग करने लगे। इसका मतलब क्या है कि मानव तुम भी अपने शरीर के अंदर चर्निंग करो, तुम भी अपने शरीर के अंदर मथो। जब तुम मथोगे तो तुम्हारे अंदर भी अमृत निकलेगा। और इसीलिए हमारी प्रार्थना है, अस्तो मा सदगमय, तमसो मा ज्योतिर्गमय, मृत्युर्मा अमृतगमय। हे प्रभु, हमें मृत्यु से इमॉर्टैलिटी की तरफ ले जाओ। इमॉर्टैलिटी माने जहां कोई जीवन और मरण ना हो, एटर्नलिटी, एटर्निटी हो। तो ये हमारी प्रार्थना रही। और जब हम अपने प्राणों की मथनी से मरते हैं तो हमारे जीवन के अंदर <coughs> अमृत प्राप्त होता है। उसी अमृत को बुद्ध ने प्राप्त किया, इसीलिए बुद्ध को हम कहते हैं द मोस्ट enlightened one. ज्ञानी हो जाना। आज हम कर्मकांड अपनाते हैं, पर सब कर्मकांड का इशारा उसी तरफ होता है। आपने देखा होगा पानी कहीं से भी लाओगे आप, गंगा का पानी लाओ, हवांगहो का पानी लाओ, मिसिसिपी का पानी लाओ, मीकोंग का पानी लाओ, आप वोल्गा का पानी ले आओ, थेम्स का पानी ले आओ। पानी को जब आप एग्जामिन करोगे तो उसके अंदर हाइड्रोजन के दो एटम, एक ऑक्सीजन का एटम मिलेगा। That makes one molecule of water. दो हाइड्रोजन के एटम, एक ऑक्सीजन का एटम होगा, वो आपका पानी का मॉलिक्यूल बनाता है। तो इसी प्रकार से जब हम अपने आप को जान लेंगे, ये मानव तो अपने आप को जान, अपन को आप ही में पायो, शब्द ही शब्द भयो उजियारो, सतगुरु भेद बतायो, अपन को आप ही में पायो। मैंने अपने आप को अपने अंदर ही पाया, बाहर नहीं। इसीलिए कहा मृगनाभि कुंडल बसे, मृग ढूंढे बन माए, ऐसे घट घट ब्रह्म है, दुनिया जानत नाए। कबीरदास जी कहते हैं एक कस्तूरी का मृग होता है, वो ब्रह्म कमल खाता है, नाना प्रकार की जड़ी बूटियां खाता है और उसके अंदर कस्तूरी की फॉर्मेशन होती है उसकी नाभि में, बड़ी सुगंधी निकलती है।
और वो कस्तूरी का मृग समझता है कि शायद ये जो खुशबू है ये किसी पत्थर से, किसी प्लांट से, किसी पेड़ से आ रही है। वो भटकता रहता है, पर वो अभागा नहीं जानता कि कस्तूरी का स्रोत तो उसकी नाभि में है, वो स्वयं कस्तूरी का स्रोत है, वो कहीं से निकल नहीं रही है। इसीलिए कहा ज्यों तिल माही तेल है, ज्यों चकमक में आग, तेरा साईं तुझ में जाग सके तो जाग। अभी आपने देखा आजकल गाड़ी चल रही है, गाड़ी पेट्रोल से चलती है, कुछ गाड़ियां डीजल से चलती हैं। अब एक नई साइंस आ गई है कि भाई इलेक्ट्रिक व्हीकल्स होने चाहिए, उससे पोल्यूशन नहीं होता है, कोई प्रदूषण नहीं होता है। इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स के अंदर बैटरी लगेगी। तेल की कार में या तो पेट्रोल डलेगा या डीजल डलेगा। लिथियम बैटरीज की कार होगी तो उसमें लिथियम बैटरी लगेगी। सोलर एनर्जी से अगर चलने वाली कार होगी तो उस पर सोलर पैनल लगेंगे ताकि सोलर एनर्जी से गाड़ी चल सके। बिना ताकत के, बिना शक्ति के, बिना ऊर्जा के, बिना एनर्जी के गाड़ी चल नहीं सकती। आप बताइए, आपका मोबाइल फोन है ना, डिस्चार्ज होता है, आप दौड़ते हैं कहां से इसको चार्ज करें, कहां पॉइंट है। गाड़ी में बैठते हैं, अगर फोन काम नहीं कर रहा कैसे चार्ज करें, लग जाते हैं। आप कभी सोचिए कि आप बोल भी रहे हैं, सुन भी रहे हैं, कंप्यूटर की तरह प्रोसेस भी करते हैं, जोड़ घटाव भी करते हैं, फैसले भी करते हैं, जो काम कंप्यूटर नहीं कर सकता। रिश्तेदारी का काम, कौन बेटा है, कौन बाप है, कौन बेटी है, ये रिश्तेदारी के रिलेशंस को आंकने का काम, गुड गवर्नेंस का काम कंप्यूटर नहीं कर सकता। It has to be done by a living person. तो आप सब काम कर रहे हैं, कंप्यूटर का काम भी कर रहे हैं, बोल भी रहे हैं, सुन भी रहे हैं, इंफॉर्मेशन को प्रोसेस भी कर रहे हैं, तो आपके अंदर कौन सी बैटरी लगी है? वो क्या एनर्जी की बैटरी है? उसी बैटरी को समझने के लिए संत कहते हैं, उसको साधारण भाषा में awakening कहते हैं, जागरण कहते हैं। धर्म की भाषा में उसको बुद्ध कह दिया कि वो बुद्ध है, माने आपने एनर्जी को पहचान लिया, जो एनर्जी आपके अंदर फंक्शन कर रही है।